चुनाव हुआ और जो नतीजे आए हैं वो नतीजे दिखाते हैं कि गुजरात भारतीय जनता पार्टी के गढ़ के रूप में फिर से एक बार अपने आप को प्रस्थापित करता है। मोदी जी के नेतृत्व में जो विकास की यात्रा चली थी उसको भारतीय जनता पार्टी ने आज भी चालू रखा है और आज जो परिणाम आए हैं वो गुजरात में अब तक के सबसे अच्छे परिणामों में से एक परिणाम है। जितनी भी सीटें भारतीय जनता पार्टी लड़ी, जितनी भी सीटें हैं उसमें लगभग पचासी प्रतिशत सीटें भारतीय जनता पार्टी जीती हैं। फिर से एक बार इस बात को दोहराना चाहता हूं कि देश भर में किसान आंदोलन, कोरोना, कई प्रकार की भ्रांतियां विपक्ष ने खड़ी करने का प्रयास किया था और हर भ्रांति को तोड़ते हुए एक के बाद एक नतीजे आए हैं। Leh-Ladakh से लेकर Hyderabad तक और गुजरात से लेकर अब बंगाल में चुनाव है, उसके भी नतीजे अच्छे आने वाले हैं। मोदी जी के नेतृत्व में सर्व प्रकार से एक संपूर्ण विजय गुजरात में भारतीय जनता पार्टी को मिली है। विजय भाई, नितिन भाई और हमारे पार्टी के अध्यक्ष श्री सी आर पाटिल, इनकी पूरी टीम को मैं हृदय से बधाई देना चाहता हूं और गुजरात की जनता का भी हृदय से बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं कि आपने फिर से एक बार गुजरात भारतीय जनता पार्टी का गढ़ है, इसको अच्छे तरीके से साबित किया है। ढेर सारी सीटों पर कांग्रेस की जमानतें जब्त हुई हैं, ढेर सारी जगह पे कांग्रेस तीसरे चौथे नंबर पर रही है और सिर्फ 44 सीट आना अपने आप में कांग्रेस के नेताओं को आत्मचिंतन करने का जनता का संदेश है और पचासी प्रतिशत से ज्यादा सीटें भारतीय जनता पार्टी को जीतना ये भारतीय जनता पार्टी की सरकारों की काम की पद्धति और भारतीय जनता पार्टी के सिद्धांतों का विजय है जो मोदी जी के नेतृत्व में काम कर रही है।